तो दोस्तों, जो सबसे लोएस्ट प्राइस में बेस्ट स्मार्टफोन प्रोवाइड करता है वो है Xiaomi। और अब Xiaomi Note सीरीज़ के अंदर redmi note 10 को लॉन्च करने वाला है, जो कि शायद से 5G स्मार्टफोन होगा। और इस फ़ोन का अब लाइव फ़ोटो के साथ साथ बहुत सारा स्पेसिफिकेशन भी लीक हुआ है डिजिटल चैट स्टेशन पर। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को redmi note 10 के बारे में बताऊंगा, जैसे कि इस फ़ोन की कंफर्म स्पेसिफिकेशन, प्राइस और कंफर्म launch date के बारे में भी बताऊंगा। तो इसी बात पे इस वीडियो को एक एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, शायद से redmi note 10 का प्राइस बहुत ज़्यादा कम होगा और ये क्यों किस लिए मैं आप लोगों को वीडियो को एंड में बताऊंगा। तो जो फोटो लीक हुआ है उसके हिसाब से आप लोग देख सकते हैं, डिस्प्ले में आपको पंच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है और फ़ोन की बैक साइड में रेयर कैमरा डिजाइन जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। इस बार क्वाड रेयर नहीं, इस बार ट्रिपल रेयर कैमरा मिलेगा और साथ साथ कोई भी फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा। और दोस्तों, इस फ़ोन की पावर बटन में भी कोई भी फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा। तो डेफिनेटली इस फ़ोन की डिस्प्ले में ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा। तो ठोको ताली, क्या बात। तो यहाँ पर फ़ोन की बैक साइड में glass back glossy gradient finish देखने को मिलेगा और साथ ही साथ जैसे कि मैं आप लोगों को बताया ट्रिपल रेयर कैमरा जिसका प्राइमरी लेंस होगा 48 मेगापिक्सल का, जिसमें सोनी का सेंसर यूज़ किया जाएगा और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और साथ में एक 5 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने को मिलेगा। तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों, इस फ़ोन में आपको 6.57 इंच का full H D plus AMOLED screen मिलेगा। यहाँ पर सुपर एमोलेड तो नहीं मिलेगा बट एमोलेड मिलेगा और साथ साथ कोई हाई रिफ्रेश रेट मिलेगा या नहीं मिलेगा इसके बारे में कंफर्म न्यूज़ नहीं आया है। बाकी सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा देखने को मिलेगा। बाकी इस फ़ोन की परफॉर्मेंस यानी कि प्रोसेसर के बारे में बात किया जाए तो इस फ़ोन में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 820 का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है, जो कि रन करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर क्लॉक स्पीड पे। एंड गाइस, इस फ़ोन में आपको एट जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। And the device is also set to come running M I U I twelve based Android ten. तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की बैटरी के बारे में। तो दोस्तों, न्यूज़ के हिसाब से इस फ़ोन में आपको चार हज़ार चार सौ बीस एम एच की बैटरी मिलेगा, लेकिन मेरे हिसाब से लगता नहीं कि चार हज़ार चार सौ बीस एम एच की बैटरी देगा। मेरे हिसाब से इस बार redmi note 10 में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल सकता है, जो कि 22 वाट या फिर 33 वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट कर सकता है। एंड गाइस, बहुत ही मैंने से वीडियो बनते हैं, प्लीज़ यार वीडियो को एक एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए और आप बात कर लेते हैं इस फ़ोन की प्राइसिंग के बारे में और launch date के बारे में। तो देखिए दोस्तों, इस फ़ोन के प्राइस क्यों कम होगा मैं आप लोगों को अभी बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, इस फ़ोन की बैक साइड में आपको ट्रिपल रेयर कैमरा मिलता है और उसी के साथ आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस मिलता है। तो देखिए, जबकि क्वाड रियर कैमरा बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, फिर भी कंपनी ने थोड़ा बहुत चेंजेस किया है। कंपनी ने थोड़ा बहुत चेंज करके इस फ़ोन की प्राइसिंग को कम करने की कोशिश किया है। और वैसे भी Xiaomi Note सीरीज़ के अंदर जितने भी फ़ोन को लॉन्च किया है Price बीस हज़ार से ऊपर नहीं गया है, तो इस फ़ोन का Price भी पंद्रह से सोलह हज़ार रेंज के अंदर ही हो सकता है। तो जबकि redmi note 10 का live photo लीक हो चुका है, तो शायद से इसी महीने का एंड में या फिर नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट वीक को लॉन्च हो सकता है redmi note 10। तो दोस्तों बहुत ही मैंने से वीडियो बनते हैं, प्लीज़ यार वीडियो को एक एक लाइक जरूर कर देना। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।